16 अप्रैल को नागपुर में महाविकास अघाड़ी की वज्रमूठ बैठक का आयोजन किया गया है, लेकिन बीजेपी नेता कृष्णा खोपड़े ने इसकी अनुमति रद्द करने की मांग की है। एनआईटी ने इस बैठक की अनुमति दे दी है, लेकिन स्थानीय लोगों ने इस बैठक का विरोध किया है। जिस मैदान में बैठक हो रही है वह खेल के लिए आरक्षित है, इसलिए स्थानीय लोगों और खिलाड़ियों का कहना है कि इस जगह पर बैठक नहीं होनी चाहिए। वहीं विधायक कृष्णा खोपड़े ने इस मामले को उठाया है।
हमारे नेता नितिन जी गडकरी, देवेंद्र फडणवीस साहब जी के माध्यम से शहर के अंदर लगभग 113 मैदान छोटे हमने डेवलपमेंट किए हैं। और जब से नागपुर शहर के खासदार गडकरी साहब बने, केंद्रीय मंत्री बनने के बाद लगातार नागपुर शहर के अंदर खासदार सांस्कृतिक महोत्सव हो कि क्रीड़ा महोत्सव हो, इसके अंदर लोगों ने बड़े पैमाने पर भाग लिया है। अभी गडकरी साहब के गडकरी साहब ने अभी क्रीड़ा महोत्सव लिया तो उसमें पैंसठ से सत्तर हज़ार क्रिकेट प्रेमियों ने उसमें भाग लिया। और जितने मैदान शहर में डेवलपमेंट हुए उस उसमें से एक ये दर्शन कॉलोनी का मैदान है। और लोगों की भी डिमांड थी कि लोगों का भी कहना है, लोगों ने नागपुर सुधार पन्यास के अंदर तकरार भी उन्होंने दाखिल किया है क्या भाई ये मैदान अभी क्रीड़ा क्षेत्र के लिए तैयार हुआ है और ये मैदान का उपयोग यहाँ 400-500 बच्चे रोज़ सुबह शाम इस मैदान का उपयोग ले रहे हैं। और इस मैदान के अंदर शहर लेवल की, विदर्भ लेवल की, महाराष्ट्र लेवल की यहाँ टूर्नामेंट भी बड़े पैमाने पर हो रही है। और ये मैदान यहाँ पर क्रिकेट प्रेमियों के लिए ही आरक्षित रहे, कोई राजकीय सभा या दू, दूसरे काम के लिए मैदान न दिया जाए, इस प्रकार की मांगनी वहाँ के स्थायी नागरिकों की है, वहाँ के जितने भी क्रिकेट प्रेमियों के संगठन है उनकी भी है। अभी महाविकास आघाड़ी की सभा का जो आयोजन वो कर रहे हैं, उनकी सभा हो, उनकी सभा हो, हमारा कोई उससे लेना देना नहीं, हमारा उसको वि, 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 विरोध भी कहीं नहीं है। परंतु अब रोज वर्तमान पेपर में अपन पढ़ रहे क्या लाख लोग आएंगे, पचास हज़ार आएंगे। अरे वो मैदानी कैपेसिटी, मैदान की वीआईपी मूवमेंट जब उस मैदान के अंदर आएगा, तुम्हारा स्टेज आने के बाद सुरक्षा कवच आएगा, तो ज़्यादा से ज़्यादा सात आठ सौ के ऊपर लोग वहाँ पर आ नहीं सकते। और विदर्भ से हम लोग ला रहे, इधर से ला रहे, वर्तमान पेपर में रोज़ बातमी आ रही, उनकी मीटिंग अभी हो रहा है। लेकिन जब तुमको लाख लोग लाना है तो तुमने कस्तूरचंद पार्क में लेना था, यशवंत स्टेडियम में लेना था, दो चार हज़ार में निपटाना है तो चिकनिस पार्क में ले लेना था। एक घनी बस्ती के अंदर आपने भी जाके वहाँ निरीक्षण किया होगा, ये घनी बस्ती है और आजू बाजू के रास्ते भी छोटे रास्ते हैं, पंद्रह से बीस फुट के अंदर में जाने वाले रास्ते हैं। वहाँ पर कहाँ ट्रैफिक का ट्रैफिक का भी प्रॉब्लम निर्माण होगा और वो मैदान मैदान का भी सत्यानाश होगा, क्योंकि हमने क्रिकेट प्रेमियों के लिए वो मैदान में एक करोड़ के ऊपर खर्चा गडकरी साहब जी के माध्यम से हुआ है। और वो मैदान के अंदर हमने वॉशरूम भी हमने तैयार चेंजिंग रूम भी हमने इमारत वहाँ पर तैयार किया, संडास बाथरूम की भी किया। वही तो इमारत के सब सामान चोरी करने का काम कांग्रेस के कुछ गुंडा प्रकृति के लोगों ने किया, उसकी भी तकरार हमने नंदनवन पुलिस स्टेशन के अंदर दाखिल किया है। और इसीलिए हमारे वो सभा ले, हमारा कोई उनसे लेना देना नहीं, परंतु ये क्रिकेट प्रेमियों के लिए ये मैदान आरक्षित है। लोगों की भावना है, वहाँ के सभी लोगों की भावना है, क्योंकि तुम लेना है तो सामने में मैदान है ना। आज पंद्रह बीस एकड़ की पूरी जगह ओपन पड़ी हुई है, प्राइवेट जगह, वहाँ तुम मैदान में ले सकते थे। भरगच्च बस्ती में मैदान में लेना सात आठ सौ लोगों का कैपेसिटी का है और बताना हमने लाख लोग लाए, ये फोकनाड़बाजी, आश्वासनबाजी, ये लबाड़गिरी, ये कांग्रेस के सिवा दूसरा कोई कर नहीं सकता। और उस मैदान के अंदर जो बड़े-बड़े नेताओं ने आके निरीक्षण किया, उनका इतिहास मालूम है कि उन्होंने अनेक भूखंड हड़पा है, उन्होंने अनेक जगह अपने संस्था को, अपने परिवार को जगह हड़पने का काम किया है। और उसी का चेला वो वहाँ का माजी नगर सेवक है और उसने अगर सेन खाया होगा, क्योंकि बाकी सभी पार्टियों के नेता सिर्फ कांग्रेस छोड़ के तो सभी पार्टियों के नेता ने इस मैदान को बचाव करके लोगों को, लोगों तक का पहुंचाने का काम, लोगों की आवाज़ सभी तक का पहुंचाने का काम सभी पार्टी के सभी क्रिकेट प्रेमियों ने लिया है। और इसीलिए हमारी आघाड़ी के नेताओं से भी विनंती है कि आप फिर से उसे विचार करो, क्योंकि ये ऑब्जेक्शन को साइड ट्रैक एनआईटी ने किया। संबंधित जो कोई अधिकारी था उसका काम था क्या इसके ऊपर जितने भी पहले ऑब्जेक्शन आए वो एनआईटी चेयरमैन के सामने रखे, लेकिन उसके ऊपर पॉलिटिकल प्रेशर डाल के उनसे उसकी एनओसी ली गई है। और जब अभी ऑब्जेक्शन रेस अभी हुए तो अभी फिर से उन्होंने कहा है कि हम ये मैदान को रद्द करने का प्रस्ताव चेयरमैन के पास उन्होंने पुटअप किया। और इसलिए मेरी विनंती है कि ये फालतू इसको भलता रंग देने की कोई आवश्यकता नहीं, राजकीय रंग देने की आवश्यकता नहीं। तुम्हारी कहीं पर भी सभा हो तो हमको कोई फ़र्क पड़ता नहीं और हमारा कोई उससे तुम्हारे सभा से लेना देना नहीं, आप अपनी सभा करो, परंतु ये क्रीड़ा का मैदान बच, बचना चाहिए, ये इसका संरक्षण होना चाहिए और लोगों की भावनाओं की कदर होना चाहिए, यही हमारी भावना है। धन्यवाद।
विधायक कृष्णा खोपड़े ने मांग की है कि बैठक की इजाजत नहीं दी जानी चाहिए। नागपुर में दर्शन कॉलोनी मैदान में वज्रमूठ सभा आयोजित करने का विरोध किया गया है। बीजेपी विधायक कृष्णा खोपड़े और पूर्व बीजेपी पार्षद ने एनआईटी को पत्र लिखकर अनुमति रद्द करने की मांग की है। विधायक खोपड़े ने पत्र लिखकर अनुरोध किया है कि एनआईटी महाविकास अघाड़ी बैठक को दी गई अनुमति रद्द करे।